हेलो एवरीवन, मैं हूँ RUCHI और do it with ruchi में आपका स्वागत है। तो आज मैं आपको बताऊंगी watermelon की आइसक्रीम बनाना। तो बच्चों को watermelon खाना पसंद नहीं होता है, लेकिन अगर आप उसकी watermelon की आइसक्रीम बना देंगे तो बच्चे बड़े ही चाव से इसको खाएंगे और ये बच्चों को और बड़ों को सभी को बहुत पसंद आती है क्योंकि इसका टेस्ट होता है वो बहुत अच्छा लगता है। तो आइए फिर बिना किसी देरी के देख लेते हैं कैसे बनती है watermelon ice cream.
जब नजर से मिलाई
तो आइसक्रीम बनाने के लिए मैंने यहाँ पर ये आधा तरबूज ले लिया है और इसको अब हम काटेंगे। इसको हमें छोटे छोटे पीसेस में कट कर लेना है।
मजा आ गया। मेरे रश्के कमर तूने पहली नजर, जब नजर से मिलाई मजा आ गया। बर्क सी गिर गई काम ही कर गई आग
तो इसके बीज जो जितनी आसानी से निकल जाएंगे उन्हें हम निकाल देंगे। बाकी ये बीज निकालने में ज़्यादा मेहनत नहीं करनी है क्योंकि ये लास्ट में हमें इसको छानना है। तो जितने बीज आसानी से निकल जाएं वो बीज हम निकाल देंगे और इसको छोटे छोटे पीसेस में हम कट कर लेंगे। तो ये मैंने छोटे छोटे पीसेस में watermelon को कट कर लिया है। अब हम लेंगे एक मिक्सी का जार और इसमें डाल के इसको हम ब्लेंड कर लेंगे। तो ये मैंने इसको ब्लेंड कर लिया है, इसका एक पेस्ट तैयार कर लिया है। अब हम इसको छान लेंगे। तो ये मैंने इसको छान लिया है। अब इसमें हम 2 टेबलस्पून चीनी डाल देंगे। अगर आपका watermelon मीठा नहीं है तो आप चीनी की क्वांटिटी थोड़ी बढ़ा सकते हैं, अगर ज़्यादा मीठा है तो चीनी की क्वांटिटी कम कर सकते हैं। तो चीनी को डाल के इसमें हम अच्छे से मिक्स कर देंगे चलाते हुए। तो ये हमने इसमें चीनी मिक्स कर दी है। अब ये एक मोल्ड लेंगे आइसक्रीम जमाने वाला, तो इसमें अब हम इसको फिल कर देंगे। मैंने ये watermelon को इसमें आइसक्रीम मोल्ड में फिल कर दिया है। अब इसके हम ये कैप लगा देंगे और 8 से 10 घंटे फ्रिज में रख देंगे इसको जमने के लिए, या फिर आप ओवरनाइट इसको छोड़ सकते हैं और तब ये जम जाएगा। मिलते हैं आइसक्रीम बनने के बाद। तो ये मैंने रात में छोड़ दिया था इसको, तो हमारी आइसक्रीम बन चुकी है। इसको मोल्ड से बाहर निकाल लेंगे और बहुत ही बढ़िया आइसक्रीम हमारी बन करके तैयार हुई है। ये बच्चों को और बड़ों को सभी को पसंद आने वाली है। तो रेसिपी अच्छी लगी हो तो इसे लाइक कर देना, मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर देना और बेल आइकन को भी ज़रूर प्रेस कर देना। तो मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए बाय बाय। आप भी इस watermelon ice cream को बनाकर एक बार ज़रूर ट्राई करिए और कमेंट करके बताइए कि कैसी लगी आपको ये आइसक्रीम। तो bye bye, thank you for watching.